वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सीडीएस जनरल विपिन रावत के साथ हेलीकॉप्टर क्रैश में शहीद हुए विंग कमांडर पृथ्वी सिंह चौहान के घर पहुंचकर श्रद्धांजलि अर्पित की। सरन नगर दयालबाग स्थित शहीद के परिजनों से मिलने के बाद सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि सरकार शहीद के परिवार के साथ पूरी संवेदना रखती है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि आज देश इस हादसे से आहत है। आज सभी भारतवासी अपनी संवेदनाओं के साथ शहीदों के साथ खड़े हैं। सीएम ने परिजनों से मिलने के बाद ऐलान किया कि राज्य सरकार की ओर से शहीद के परिजनों को 50 लाख रुपए, परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी और एक संस्था का नाम शहीद के नाम पर रखा जाएगा। केंद्र और यूपी की तरफ से पूर्ण सहयोग शहीद परिवार को दिया जाएगा। ये टीपी सही नहीं लगा कि ये वर्ड इधर उधर भागना चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 28 दिसंबर को कानपुर आ रहे हैं। इस दौरान वो करीब 3 घंटे तक शहर में रहेंगे। पीएम मोदी के आने की तैयारी पुलिस और प्रशासन ने शुरू कर दी है। बताए गए कार्यक्रम के मुताबिक 28 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सबसे पहले आईआईटी के दीक्षांत समारोह और फिर निराला नगर रेलवे मैदान में लोकार्पण और शिलान्यास कार्यक्रम में भाग लेंगे। वहां से वो जनसभा को संबोधित करेंगे। वो मेट्रो का सफर करके उसका उद्घाटन भी कर सकते हैं। पीएम के आने को लेकर सभी तैयारियों को युद्ध स्तर पर शुरू कर दिया गया है। पुलिस कमिश्नर, डीएम समेत सभी अधिकारी निराला नगर रेलवे मैदान पहुंचकर तैयारियों को परख रहे हैं। निराला नगर रेलवे मैदान में होने वाली जनसभा को लेकर हर विभाग को जिम्मेदारी दे दी गई है। सभी को युद्ध स्तर पर तैयारियां पूरी करने के निर्देश दिए गए हैं। हजारों लोगों को बैठाने की व्यवस्था के बारे में जानकारी ली जा रही है। सभी बिंदुओं पर सभी विभागों के अफसरों के बीच मंथन भी किया गया है। वहीं Uttar Pradesh में कार्यरत सरकारी कर्मचारी और पेंशनर्स के लिए खुशखबरी है। दरअसल योगी सरकार नए साल के तोहफे के तौर पर बढ़े हुए महंगाई भत्ते को दिसंबर की सैलरी में जोड़कर देगी। इसी के साथ योगी सरकार की तरफ से सरकारी कर्मचारियों और पेंशनर्स को बढ़े हुए 3% महंगाई भत्ते का नकद भुगतान किया जाएगा। गौरतलब है कि जुलाई 2021 से 3% की बढ़ी हुई दर से महंगाई भत्ते और महंगाई राहत का भुगतान सूबे के सरकारी कर्मचारियों और पेंशनर्स को किया जाना है। वर्तमान में सरकारी कर्मियों और पेंशनर्स को 28% की दर से डीए और डीआर मिल रहा है। वहीं 3% के इजाफे के बाद उन्हें 31% की दर से महंगाई भत्ता और महंगाई राहत का भुगतान किया जाएगा।
बांदा की जेल में बंद माफिया डॉन विधायक मुख्तार अंसारी ने आज अपने दोनों बेटों अब्बास और उमर अंसारी से मुलाकात की है। मुख्तार अंसारी से मुलाकात करने के बाद अब्बास ने सरकार पर हमला बोलते हुए आरोप लगाया कि सरकार मौलिक अधिकारों का हनन कर रही है। सरकार की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। 2022 में सत्ता परिवर्तन होगा और 2022 विधानसभा चुनाव लड़ा जाएगा। आपको बता दें कि मुख्तार अंसारी बांदा मंडल कारागार में बंद हैं, जहां उनसे मिलने के लिए दोनों बेटे पहुंचे थे। पिता से मुलाकात करने के बाद मुख्तार अंसारी के बड़े बेटे अब्बास अंसारी ने मीडिया से बात करते हुए आरोप लगाया कि मौजूदा सरकार दमनकारी नीति अपना रही है और अंसारी परिवार के साथ ज्यादती की जा रही है, लेकिन यह चीज अब ज्यादा दिन तक नहीं चल सकेगी।
स्वास्थ्य ठीक है, उम्र हो गई है 60 साल, तो उम्र के साथ साथ हर इंसान की, आपके भी पिता होंगे तो उनकी भी उम्र थोड़ी जब बढ़ती है तो थोड़ी बहुत शारीरिक परेशानियां होती रहती हैं। और जिस तरीके से सरकार एक निर्वाचित विधायक को प्रताड़ित करने की कोशिश कर रही है, अब ज़्यादा दिन बचा नहीं रह गया, उल्टी गिनती शुरू हो गई है। जनता का समय आ गया कापी जांचने का। अब ज़्यादा दिन परिस्थितियां ऐसी ही नहीं रह जाएंगी और इस देश में हमेशा से संविधान का और लोकतंत्र का बोलबाला रहा है, आगे आने वाले समय में वो भी हो जाएगा। ज़्यादा कुछ इस पर मत बोलवाइए, बहुत कुछ लिखित में हाईकोर्ट में और माननीय सर्वोच्च न्यायालय में दिया गया है। समय आने पर उस सब पर ठीक से कार्रवाई हो।
दर्शकों, अगली खबर वाराणसी से है, जहां मस्जिद के बाद अब कांग्रेस कार्यालय को गेरुआ रंग में रंगे जाने को लेकर विवाद हो रहा है। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 13 दिसंबर वाराणसी के 2 दिवसीय आगमन और विश्वनाथ धाम के लोकार्पण के पहले विश्वनाथ मंदिर जाने वाले मार्गों की पेंटिंग कराई जा रही है। एक रूपता के संदेश के लिए गेरुआ रंग से पेंट कराया जा रहा है। इसी कड़ी में वाराणसी विकास प्राधिकरण ने बनारस के मैदागिन चौराहे पर स्थित कांग्रेस के महानगर कार्यालय को गेरुआ रंग से पेंट कर दिया। इसके बाद विवाद शुरू हो गया। कांग्रेस पदाधिकारियों ने बाकायदा चिट्ठी लिखकर वाराणसी विकास प्राधिकरण को पेंट हटाने का 36 घंटे का अल्टीमेटम दिया है, नहीं तो फिर कड़े विरोध की चेतावनी भी दी गई है। मालूम हो कि अभी शहर के बुलानाला इलाके पर स्थित कर्ण घंटा मस्जिद को भी वाराणसी विकास प्राधिकरण ने गेरुआ रंग उसका कर दिया है, जिस पर मुस्लिम समुदाय और मस्जिद से जुड़े लोगों की आपत्ति के बाद बैकफुट पर आते हुए प्राधिकरण ने वापस मस्जिद को सफेद रंग से पेंट करा दिया है। तो गेरुआ रंग कराए जाने को लेकर एक विवाद खड़ा हो गया। आपको बता दें, वाराणसी से सीधी तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर, जहां पर इलाके को गेरुआ रंग के रंगते रंगते कांग्रेस कार्यालय को भी गेरुए रंग से रंग दिया गया, जिसके बाद अब कांग्रेसियों ने इस पर नाराजगी जाहिर की है और साथ ही साथ 36 घंटे का अल्टीमेटम भी दिया गया है।
वहीं कानपुर देहात के जिला अस्पताल में पुलिस ने जिला अस्पताल के कर्मचारियों पर लाठियां बरसा दी। जी हां, लाठियों के दौरान पुलिस ने कर्मचारी को पकड़कर जमकर पीटा। वहीं इस दौरान व्यक्ति की गोद में मौजूद बच्चे को भी पुलिस ने नहीं बख्शा और उसकी भी पिटाई कर दी। वहीं इसका वीडियो वायरल होने के बाद SHO Vinod Kumar Mishra को सस्पेंड कर दिया गया है। तो कानपुर देहात का यह वीडियो जहां पर पुलिस ने सारी संवेदनाओं को खत्म करते हुए एक गोद में बच्चा लिए हुए शख्स पर जमकर लाठियां बरसाईं। लगातार शख्स चिल्लाता रहा कि उसकी गोद में बच्चा है, लेकिन इसके बावजूद पुलिस नहीं रुकी और लगातार लाठियां बरसाती रही। और ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इसको लेकर अधिकारियों की तरफ से सफाई भी दी गई है।
जैसा कि एक जानकारी हुई, एक चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी है रजनीश करके, वो वार्ड बॉय के पद पे यहाँ कार्यरत है। उसके द्वारा सुबह से ही जो मरीज आए थे दिखाने के लिए, वो मुख्य जो दरवाज़ा है ओपीडी का वो बंद करवा दिया गया था और उनको अंदर नहीं जाने दिया जा रहा था। तो मरीज़ काफ़ी यहाँ परेशान थे। कई मरीज़ों के द्वारा मुझे फ़ोन किया गया और एसपी साहब को भी फ़ोन किया गया कि उनको जो है तमाम समस्याएं हो रही हैं, वो दूर दूर से दिखाने के लिए आए हुए हैं और उनके द्वारा, रजनीश के द्वारा उनको अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है, गेट को बंद कर दिया गया है। काफ़ी परेशान थे। फिर हॉस्पिटल से भी सूचना गई थी, तो हम और सीओ साहब लोग आए तो इसी बीच देखा गया कि जो मरीजों से बार बार वो जो जाना चाह रहे थे उनसे उलझ रहा था, धक्का मुक्की का प्रयास कर रहा था उनसे। तो एसओ साहब गए उनको पब्लिक को अंदर जाने देने के लिए, उन्होंने प्रवेश कराने के लिए, तो वो उनसे भी उलझ गया। तो इसी बीच में जो है पब्लिक को से भी हाथापाई किया। तो इसके दृष्टिगत रखते हुए फिर उनको जो है थाने उनको भिजवा दिया गया है और सभी मरीजों को जो है जो यहाँ परेशान थे उनको दरवाज़ा खुलवा करके उनको डॉक्टर साहब के लोग भेज दिया गया। वो लोग सब अभी अपना इलाज करा रहे हैं।
आज हमारे सीएमएस के कार्यालय में 12:05 पे एक पत्र कर्मचारीगण द्वारा प्राप्त कराया गया, जिसमें उन्होंने लिखा है कि जो ये मेडिकल कॉलेज हमारे परिसर में बन रहा है उसमें जो खुदाई हो रही है, जो काम हो रहा है, तो मिट्टी फैल रही है और आवागमन बाधित हो रहा है, तो लोगों को आने जाने में परेशानी हो रही है। तो वहाँ सारे कर्मचारियों ने इसकी वजह से हमको ये लिख के दिया, लिखित रूप में, कि हम लोग इसके लिए आंदोलन करेंगे। तो इसके लिए मैंने इनको मौखिक रूप से मना भी किया कि इसके लिए आप अस्पताल में आंदोलन नहीं करेंगे, आंदोलन की अनुमति नहीं है, ओपीडी बंद नहीं करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि नहीं तो हम लोग ओपीडी बंद करेंगे। मैंने उनको मौखिक रूप से करा कि ओपीडी बंद नहीं होनी चाहिए। थोड़ी देर बाद 1.5 घंटे तक ओपीडी बंद होने की भी सूचना मिली। उन्होंने ओपीडी का गेट बंद, सब लोगों ने मिलकर ओपीडी का गेट बंद करवा दिया। पर्चा नहीं बन पाया, मरीजों को देखा भी नहीं गया।
तो कानपुर देहात से जैसी तस्वीरें आपने देखी, ऐसी तस्वीरें जब जब आती हैं तब तब पुलिस की छवि को कहीं ना कहीं बहुत हानि पहुंचाती हैं। चलिए अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। अलीगढ़ के क्वारसी थाना क्षेत्र के केशव वाटिका इलाके में गुरुवार रात एक बारात में जमकर हंगामा हुआ, जहां दूल्हा शराब पीकर आया था और उसने मंच पर दुल्हन से अभद्रता कर दी। वहीं जब दुल्हन और उसके परिवार वालों को यह पता चला कि दूल्हा शराब पीकर आया है तो उन्होंने इसका विरोध कर दिया। इसके बाद दोनों पक्षों में जमकर विवाद हुआ और दुल्हन ने शादी तोड़ दी। इसके बाद दुल्हन के परिजनों ने दूल्हे पक्ष और उनके साथ आए सारे बारातियों को बंधक बना लिया। इसके बाद मामले की जानकारी मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने सभी को छुड़वाया है।
ना कोई विवाद हुआ ना कुछ हुआ। बात सारी थी कि स्टेज सारा फाइनल हुआ था, कंप्लीट हो गया, जो जयमाला पड़ती है कंप्लीट हुआ। जयमाला मैंने उतार के वो सीट जो फ्रंट सीट होती है वहाँ रखा, तो उनको ये शायद पसंद नहीं आया। अब मुझे पता नहीं था क्योंकि अब ऐसा तो है नहीं कि मैंने शादी कर रखी है, तो मैंने जयमाला उतारा, मैंने रख दिया। अब मुझे ही नहीं पता कि नहीं उतारना चाहिए उसको, जो वरमाला होती है फूलों की वो वाली है, बस यही था। फिर मैंने स्टेज लगी, उसके बाद में मैंने स्टेज लगने के बाद में वहाँ पर ही मैंने जयमाला वो फूल वाली माला उतार के रख दी, बस इतना ही बात हुई है।
लड़की का कहना है क्योंकि आपने कुछ पैसों की डिमांड और गाड़ी की डिमांड रखी है।
कोई डिमांड नहीं। इनका खुद का एस्टीमेट जो है कि उन्होंने बोला कि 1 लाख की गाड़ी हम दे देंगे, तो मैंने कहा कि आप 1 लाख की दे रहे हो तो मैं उसमें थोड़ा पैसा ऐड करके मैं अच्छी गाड़ी ले ले रहा हूँ। आपका एस्टीमेट तो 1 लाख का ही है, ऐसा कोई शो नहीं करा कि आप नहीं ज़्यादा दो या वैसा कुछ दो, ऐसा कुछ नहीं है।
बारात अच्छी, कल 9 तारीख को मेरी शादी थी। बारात अच्छी खासी आई। लड़के ने ड्रिंक की थी बहुत ज़्यादा। स्टेज पे आते ही उसने धूमधाम हंगामा करना शुरू कर दिया और गाड़ी की डिमांड रख दी कि मुझे 4 पहिए की गाड़ी चाहिए, अगर नहीं मिली तो मैं तुझे घर पे जाके देखूंगा और जान से मार दूंगा। इसी बीच में हाथापाई हुई और मेरे को मारना शुरू कर दिया।
फिर आप किया।
मेरे को अब इस लड़के से शादी नहीं करनी है।
वहीं दर्शकों, बलिया में अवैध बालू खनन का जो कारोबार है वो धड़ल्ले से चल रहा है। वहीं इसको लेकर जिला प्रशासन बेखबर बना हुआ है। बता दें कि यहां गंगा नदी से अवैध बालू लेकर रोजाना सैकड़ों ट्रैक्टर बालू निकाली जाती है। तस्वीर आपके टीवी स्क्रीन पर है, जहां पर बलिया में अवैध बालू खनन का जो कारोबार है वो खुलेआम धड़ल्ले से चलाया जा रहा है और इस पर प्रशासन आंख मूंद हुए है। आपको बता दें कि जो माफिया है, जो बालू खनन के माफिया हैं, वो बेखौफ होकर बालू खनन करवा रहे हैं और प्रशासन आंखें मूंदे बैठा है। अभी तक किसी तरह की कोई कार्रवाई नहीं की गई है। तो बलिया से सीधी तस्वीरें, जहां पर धड़ल्ले से यह अवैध बालू का कारोबार जो है वो चल रहा है और प्रशासन इस पर कुछ भी कहने या कार्रवाई करने से पीछे हट रहा है।
वहीं बस्ती जिले के बस्ती सदर तहसील में राष्ट्रीय कार्यक्रम मतदाता सूची में नाम फीड कराने में लापरवाही बरतने पर 7 बीएलओ के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। वहीं मामले में जानकारी देते हुए जिलाधिकारी ने बताया कि जनपद में 7 मतदान केंद्रों का निरीक्षण किया गया और सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया गया। साथ ही लापरवाही न बरतने के निर्देश दिए गए हैं। वहीं इसके बाद भी लापरवाही की गई, जिसके बाद बीएलओ पर एफआईआर दर्ज कर ली गई है।
कुछ BLOs जिनके द्वारा सावधानी पूर्वक और उतनी संजीदगी से काम नहीं किया जा रहा है और लगातार जांचें करने में टाल मटोल करी जा रही है, उन लोगों को पहले चेतावनी निर्गत करी गई, विभागीय कार्रवाई करी गई। उसके बाद भी सुधार नहीं आने पे 7 लोगों के विरुद्ध जो है थानों में तहरीर दी गई है, जिससे कि उनके विरुद्ध मुकदमा दर्ज किया जा सके।
वहीं बिजनौर में सोशल मीडिया पर केक काटने की अनोखी वीडियो वायरल हो रही है, जिसमें बाइक पर रखे केक को अवैध तमंचे से फायर कर उड़ाया गया है। वहीं इस वायरल वीडियो के सामने आने के बाद पुलिस ने मामले में संज्ञान लेते हुए आरोपी युवक की तलाश शुरू कर दी है और आरोपी को गिरफ्तार भी, आपको बता दें कि अपडेट है इसमें कि गिरफ्तार भी कर लिया गया है।
विगत दिनों एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें एक लड़का अपनी मोटरसाइकिल खड़ी करके उस पर केक रख के अवैध तमंचे से केक काट रहा था जन्मदिन के अवसर पर। हमारी सोशल मीडिया सेल ने उसकी तलाश किया। तलाश के दौरान यह तथ्य प्रकाश में आया कि उसका नाम गुलाब सिंह है, जो मुजफ्फराबाद थाना कोतवाली देहात क्षेत्र का रहने वाला है। उसकी तलाश में पुलिस लगी हुई थी। आज उसकी गिरफ्तारी की गई। गिरफ्तारी के उपरांत उसके साथ साथ अवैध तमंचा बरामद किया गया। माननीय न्यायालय के समक्ष पेश करके उसको जेल भेजा गया आज।
वहीं हापुड़ के थाना बाबूगढ़ क्षेत्र में 2 दिसंबर को हुई लूट का खुलासा पुलिस ने कर दिया है। इस दौरान पुलिस ने 4 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जिनके पास से नकदी, 4 तमंचे समेत कई सामान बरामद किया गया है। फिलहाल पुलिस आरोपियों को गिरफ्तार कर आगे की कार्रवाई में जुट गई है। तो हापुड़ से तस्वीरें हैं जहां पर पुलिस ने 4 आरोपियों को गिरफ्तार किया है, लूट का खुलासा किया। साथ ही साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए लूट का खुलासा करते हुए 4 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया, जिनके पास से अवैध तमंचा भी बरामद किया गया है। फिलहाल पुलिस आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
ये 2 दिसंबर को बाबूगढ़ थाना क्षेत्र में एक लूट की घटना हुई थी, जिसमें जो कलेक्शन एजेंट हैं उससे 3,75,000 रुपये 4 लुटेरे लूट के लेके गए थे। इसमें जो बाबूगढ़ पुलिस टीम और एसओजी टीम के द्वारा इसमें 4 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है और जो 3,75,000 रुपये कैश लूटा गया था वो भी उसमें 100% बरामदगी उसमें की गई है। जिसमें 4 अभियुक्त गिरफ्तार हुए हैं, उसमें एक अर्जुन है जो कि थाना बहादुरगढ़ क्षेत्र के रहने वाले हैं, दूसरे इसमें मंजीत हैं जो कि बुलंदशहर के हैं, एक सुनील हैं जो कि गाजियाबाद के हैं और इसमें चौथे अभियुक्त हैं राजीव हैं जो कि बुलंदशहर के रहने वाले हैं।
वहीं जौनपुर में वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय के 25वें दीक्षांत समारोह में प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने मंगलवार को महंत अवैद्यनाथ संगोष्ठी भवन में 65 मेधावियों को स्वर्ण पदक प्रदान किया। इसके साथ ही 96 शोधार्थियों को भी पीएचडी की उपाधि दी गई। साथ ही स्कूल में कक्षा 6 से 8 के 51 बच्चों को स्कूल बैग भी उपहार में दिए गए। वहीं दीक्षांत समारोह के संबोधन में कुलाधिपति आनंदी पटेल ने कहा है कि विद्यार्थी संस्कृति के अनुरूप अपने व्यक्तित्व और चरित्र का निर्माण करें, यही वास्तविक शिक्षा है।
10-15 बच्चे इकट्ठा हो जाएंगे और वे काम करेंगे। चाहे आंगनबाड़ी में जाओ, कहीं हमें सरहद पर नहीं जाना है, सरहद पर तो हमारे नौजवान है, वो उसकी रक्षा करते हैं और रक्षा करते करते किस तरह शहीद होते हैं ये आप सबने देखा है। और हमारे 13 सेना नायक ये दुर्घटना में चले गए हमारे बीच में से, पूरा देश में सन्नाटा हो गया है।
बदायूं में लूट की घटना कम होने का नाम नहीं ले रही। ताजा मामला बिसौली थाना क्षेत्र का है, जहां साप्ताहिक बाजार में अनाज खरीद रहे गल्ला व्यापारी का दिन दहाड़े रुपयों से भरा बैग छीनकर 3 बाइक सवार लुटेरे फरार हो गए। वहीं मामले की जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। तो पूरा मामला बदायूं से, तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं, जहां पर एक गल्ला व्यापारी से लुटेरों ने पैसों से भरा बैग छीन लिया और जिसके बाद वो फरार हो गए। फिलहाल पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है।